हेलो फ्रेंड्स, VUSport पे आप सभी का स्वागत है। पाकिस्तान बनाम वेस्ट इंडीज 3rd ODI का ये VUSport का प्रीव्यू है, जहां पर हम देखेंगे हमारे टॉप पिक्स, बेस्ट टीम और कौन बनते हैं हमारे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस। इस वीडियो के प्रायोजक हैं Fantasy Akhada, fantasy sports का असली अखाड़ा।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के fantasy sports का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada app download करो और जीतो।
आगे बढ़ने से पहले याद है ना, इस मैच की फाइनल फैंटेसी टीम VUSport app पर ही मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पिन कमेंट में है। डेडलाइन से 10 से 15 मिनट पहले आपको यहाँ पर उसकी टीम मिल जाएगी। ये भी याद रखना कि डिस्क्रिप्शन या पिन कमेंट में लिंक है, उससे आप अगर रजिस्टर करते हो VUSport app पर या आप यूज करते हो हमारा रेफरल कोड यूट्यूब 24, इससे डेली 3 लकी विनर्स को मिलेगा क्या, VUSport का 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री। पिछले विनर्स के नाम आपके सामने है स्क्रीन पर, आप भी हो सकते हो इनमें से कोई एक। तो जाइए फटाफट VUSport app को डाउनलोड कीजिए और वहां पर आप टीम स्टैट्स नंबर सब कुछ देख सकते हो, इंक्लूडिंग our previews. बात करें इस सीरीज की तो वेस्ट इंडीज 2-0 से अप है, सीरीज अंदर कर चुकी है और अब कोशिश करेगी कि क्लीन स्वीप की तरफ चली जाए। पाकिस्तान अनफॉर्चुनेट थी कि पिछली बॉल में एज लगकर गया चौका, ये हार गए और सीरीज भी हार चुके हैं, बट अब ये कोशिश करेंगे कि एटलीस्ट घर पे फिर से क्लीन स्वीप ना हारे। अगर हम बात करें दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड की तो वेस्ट इंडीज 26-10 से लीड कर रही है इस रिकॉर्ड को, मतलब अब तक ये आपस में 36 बार खेले हैं जिसमें वेस्ट इंडीज जीती है 26 बार। बात करें हम प्रॉबेबल प्लेइंग 11 की तो पाकिस्तान की तरफ से ये हो सकता है कि शायद नशरा संधू फिर से खेलते हुए नजर आ सकती है इस पर्टिकुलर गेम में और वो टूबा हसन की जगह पे या उम्मे हानी की जगह पे खेल सकती है। अगर हम विंडीज की बात करें तो यहाँ पर एक चेंज ये हो सकता है इनकी टीम में कि चेरी एन फ्रेजर को शमिलिया कॉनेल की जगह पे you know खेलने का मौका मिल सकता है, या ये हो सकता है कि आलिया अलेन की जगह पे भी चेरी एन फ्रेजर खेल जाए। इनके अलावा कोई और चेंजेस हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। बात करते हैं इस वेन्यू की तो नेशनल स्टेडियम कराची में ये मैच होने वाला है। पिछले 5 मैचेस जो यहाँ पर हुए हैं, एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर रहा है 227 का। अगर आप देखो पिछले 5-6 मैचेस में से, इनफैक्ट 6 मैच देख लो अगर, उसमें से 4 बार ऐसा हुआ है कि टीम चेस करते हुए यहाँ पर जीती है। आप देखेंगे दोस्तों पिछला गेम भी वेस्ट इंडीज चेस करते हुए जीती थी, बट फर्स्ट ओडीआई में पाकिस्तान चेस नहीं कर पाई थी। पेस वर्सेस स्पिन की अगर हम बात करें तो मामला मोटा मोटा बराबरी का है, जितना परसेंटेज ऑफ ओवर्स वो कर रहे हैं उतना परसेंटेज ऑफ विकेट भी उनको मिलता जा रहा है। अप फ्रंट हमने देखा है कि चिनल एंड्री स्पेशली काफी परेशान कर रही है पाकिस्तान के ओपनर्स को, तो हो सकता है कि फिर से वो इस गेम में एक विकेट लेकर जाए और वो पेसर्स वाले कोटे में अपना एक विकेट ऐड करते हैं। बात करते हैं इन प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स की ऑफ 2023-24। शुरुआत करेंगे पाकिस्तान के बैटर्स के साथ। Sidra Amin has been the pick of the batters. 14 inning में 444 रन बना चुकी हैं, एवरेज है 34 का, जिसमें 350 100 शामिल है। बिस्मा मरूफ के नाम है 14 इनिंग में 333 रन, 26 का एवरेज है, 350 उसमें शामिल है। और फातिमा सना बना चुकी है 9 इनिंग में 262 रन, एवरेज इनका भी है 33 का।
बात करें हम इनके बॉलर्स की तो Nida Dar has been the pick of the bowlers. 12 inning में 14 विकेट चटका चुकी हैं, स्ट्राइक रेट है 38 का, मतलब एवरी 38 बॉल्स में ये एक विकेट लेकर जाती हैं। सदिया इकबाल की बात करें तो 11 इनिंग में 14 विकेट इनके नाम, स्ट्राइक रेट 42 का है। नशरा संधू ऑल्सो 11 इनिंग में ले चुके हैं 13 विकेट्स और उम्मे हानी के नाम है 9 इनिंग में 11 विकेट, इनका स्ट्राइक रेट रहा है 43 का। बात करें अगर हम वेस्ट इंडीज के बैटर्स की तो Hayley Matthews of course leading run getter हैं, 6 इनिंग में बना चुके हैं 340 रन, इस सीरीज की भी हीरो रही है ये, 68 का एवरेज है जिसमें दोनों ही 100 है इनके। स्टेफनी टेलर पिछले गेम में भी अच्छी खासी पारी खेली, 7 इनिंग में अब इनके नाम है 227 रन, एवरेज 38 का, जिसमें 350 शामिल है। बात करें हम अगर वेस्ट इंडीज के बॉलर्स की तो Hayley Matthews once again outstanding और स्टार बॉलर इनकी, 6 इनिंग में ले चुकी है 9 विकेट, स्ट्राइक रेट 26 का। एफी फ्लेचर की बात करें तो 5 इनिंग में इनके नाम है 9 विकेट और वेस्ट इंडीज की तरफ से ये दो टॉप के बॉलर्स रहेंगी पक्का। इनके बाद अगर हम देखें करिश्मा रामाराक भी 4 इनिंग में 4 विकेट ले चुकी है, पिछली गेम में one of the best bowlers थी फ्रॉम वेस्ट इंडीज और अच्छे खासे विकेट्स लेकर वो गई थी। चलते फिर अपनी Fantasy Akhada की बेस टीम की तरफ और याद है ना Fantasy Akhada पे क्या चल रहा है, लोएस्ट कमीशन। तो आपने एक्स्ट्रा कमीशन का पैसा किसी प्लेटफॉर्म पे क्यों देना जब आपका यहाँ पर कितना सारा पैसा बच सकता है कमीशन के द्वारा। तो जाइए Fantasy Akhada को डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वहां पर आप खेलना शुरू कीजिए और ये जो एक्स्ट्रा कमीशन का पैसा है वो बचा लीजिए। तो बेस टीम में हम दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में बैक करेंगे शर्मेन कैम्बल को। यहाँ पे ना होंगी हमारे पास रशादा विलियम्स, ना होंगी हमारे पास मुनीबा अली, दोनों ही थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग रही है। पर शर्मेन कैम्बल ने बैक टू बैक रन बनाए हैं, अब इस सीरीज की सेकंड हाईएस्ट रन गेटर बन चुकी है 97 रन के साथ। इस गेम में भी इनको हम पक्का बैक करेंगे। आते हैं बैटिंग सेक्शन में जहां पे स्टेफनी टेलर आप सभी की टीम में रहेंगी। इनके बारे में हम क्या बताएं, पिछले गेम की प्लेयर ऑफ द मैच भी थी वो, इस हेड टू हेड गेम्स की ऑल टाइम रन गेटर बन चुकी है अभी ये। 26 इनिंग्स में 1200 के ऊपर रन है इनके। अगर आप देखो लास्ट 3 मैचेस जो इस वेन्यू पर खेली है, 88.5 का एवरेज है, 177 रन बना चुकी है और हमारे लिए one of the best picks रहेंगे इस गेम में। इनफैक्ट एक हट के कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी आप इनको कंसिडर कर सकते हो। इनके साथ हमारी बेस टीम में दोस्तों हम रेकमेंड करेंगे कि आप यहाँ पर बैक करके जा सकते हो किसको, पाकिस्तान की तरफ से आप बैक करते हो यहाँ पे सिदरा अमीन को, जिन्होंने पिछली गेम में अच्छी खासी पारी खेली, 50 स्कोर किया। और आप इनके last 9 head to head outings देखोगे तो वहां पर 274 रन है, 30 के ऊपर का एवरेज है और अपने लास्ट 6 ओडीआईज में भी ये 276 रन बना चुकी हैं। अ गुड पिक, स्पेशली जब ये बैटिंग फर्स्ट कर रही हो। तो बैटिंग सेक्शन में यही दो प्लेयर्स के जाएंगे, इनके अलावा फिलहाल किसी और को हम बैक नहीं कर रहे हैं। आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में जहां पे स्टार स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स है, इनमें कोई ज्ञान नहीं, कोई कुछ नहीं, आपने पिक करना ही करना है। हेली मैथ्यूज, वहां पे है निदा दार, वहां पे है फातिमा सना और वहां पे है वो सी हेनरी। इन चारों को पक्का अपनी टीम में कोई नंबर्स नहीं, आप सभी को पता है, और कोई भी इनको ड्रॉप करेगा तो अपने आप में एक बड़ी रिस्क लेकर जा रहे हैं, तो आपका टाइम भी हम यहाँ पर वेस्ट नहीं करेंगे, पक्का बिंदास इनको लेकर चले जाइए। आते हैं दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में जहां पर हमारी टीम में पक्का रहेंगी सदिया इकबाल। अगेन इस टूर्नामेंट में 3 विकेट ले चुकी हैं अब तक। आप देखोगे लास्ट पिछले साल की शुरुआत से जॉइंट लीडिंग विकेट टेकर रही है पाकिस्तान के लिए 14 विकेट के साथ।
सात हेड टू हेड आउटिंग्स के नंबर देखें इनके तो सात विकेट वहां पर भी हैं और इस वेन्यू पर लास्ट सिक्स मैचेस में one of the leading wicket taker भी रही है। इन्हीं के साथ वेस्ट इंडीज की स्पिनर एफी फ्लेचर को भी हम यहाँ पर बैक करते हुए जाएंगे। ऑलरेडी चार विकेट ले चुकी हैं सीरीज में, last six head to head matches में ले चुकी हैं नौ विकेट, पिछले आठ ओडीआईज में ले चुकी हैं पंद्रह विकेट। एंड आप देखोगे ये फिर से इस गेम में she can be amongst wickets और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है। अब दोस्तों अपना मोटा मोटा जो बेस टीम है वो हो चुका है रेडी आठ प्लेयर का। जो नाइन्थ प्लेयर है हम यहाँ पर रिकमेंड करेंगे करिश्मा रामाराक को, बिकॉज हमारे हिसाब से वेस्ट इंडीज फेवरेट्स रहेंगी इस गेम में भी, इसीलिए वेस्ट इंडीज का हम एक्स्ट्रा बॉलर लेके जा रहे हैं। पिछली गेम में अच्छी परफॉर्मेंस दी, तीन विकेट लेकर गई वो, बैटिंग के थ्रू भी आई, पहले बॉल पर इन्होंने चौका मारा, वेस्ट इंडीज को जितवाया। चार हेड टू हेड गेम्स में इनके नाम है छह विकेट और पिछले छह लिस्टे मैचेस में ये पिक कर चुकी हैं दस विकेट। तो हमारे हिसाब से रामाराक पक्का रहेंगी। अगर आपको लगता है पाकिस्तान फेवरेट्स हैं तो उस केस में आप पाकिस्तान के किसी स्पिनर को लेके जाना। अगर नशरा संधू खेल रही हैं तो पक्का नशरा संधू रहेंगी यहाँ पर in place of Ramharack, irrespective of whether आप पाकिस्तान को बैक करो या वेस्ट इंडीज को, बिकॉज नशरा संधू की क्वालिटी है वो टॉप एकदम अव्वल की है, राइट। तो उनको आप पक्का बैक करोगे। पर अगर नशरा संधू नहीं खेल रही है तो फिर तूबा हसन, उमे हानी दोनों में से किसी एक को आप यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हो अगर आपको लगता है कि पाकिस्तान फेवरेट्स हैं इस पर्टिकुलर गेम में। अब दोस्तों ये हो गई अपनी बेस टीम नाइन प्लेयर्स की रेडी। अब जब हम जाएंगे सिनेरियो वाइज एनालिसिस में, पर याद रहे इस मैच की भी फाइनल फैंटेसी टीम कहां मिलेगी, VUSport app पर, और वहीं पर VUSport की एआई टीम आईपीएल के मैचेस में दे रही है बैक टू बैक धमाकेदार परफॉर्मेंस। कल की गुजरात पंजाब वाली match clean sweep, Punjab Mumbai clean sweep, Lucknow Chennai clean sweep. इस आप देख सकते हो ये सारे मैचेस के जो पॉइंट्स हैं, स्कोर कार्ड है, सब कुछ आपके सामने विनिंग स्क्रीनशॉट के साथ। इतना ही नहीं, प्रॉफिटेबल गेम्स भी आएगी, चाहे वो डीसी एसआरएच की हो या चाहे वो कोई और, राइट। तो VUSport एआई टीम की फिर से आईपीएल वाली मैच की जो टीम है वो आपको डेडलाइन से दस से पंद्रह मिनट पहले VUSport app पर मिल जाएगी। और अगर आप अभी भी चले गए तो वहां पर प्री टॉस लाइनअप जो है वो भी VUSport एआई की आपको दिख जाएगी। तो जाइए फटाफट डाउनलोड कीजिए VUSport app, और वो कहां से करना है, लिंक जो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है या पिन कमेंट में दिया है वहां से करिए डाउनलोड, या यूज कीजिए हमारा रेफरल कोड यूट्यूब ट्वेंटी फोर। इसको यूज करके जो भी VUSport app पर रजिस्टर करेगा उसमें से तीन लकी विनर्स डेली पाएंगे क्या, एक महीने का VUSport app का सब्सक्रिप्शन फ्री। तो देर किस बात की, जाइए और VUSport app को डाउनलोड कीजिए। तो चलते हैं सिनेरियो एनालिसिस में। सबसे पहला सिनेरियो जब पाकिस्तान बैटिंग फर्स्ट करेगी, wicket keeping section no change. Batting section में हमने बैक करा हुआ दो प्लेयर्स को, सिदरा अमीन को और हमने बैक करा हुआ स्टेफनी टेलर को। उन्हीं के साथ यहाँ पर आप चाहो तो बिस्मा मरूफ को भी बैक कर सकते हो, जो पिछली गेम में 65 रन स्कोर करके आ रही हैं। इस वेन्यू पर जो लास्ट तीन मैचेस के लिए वहां पर 132 रन है इनके नाम, 66 का एवरेज है। हेड टू हेड गेम्स में इनके नंबर्स इतने अच्छे नहीं है, स्ट्रगल किया था फर्स्ट ओडीआई में भी स्ट्रगल किया था। हेड टू हेड में सत्रह इनिंग में केवल तीन सौ बीस रन है, इनका एवरेज है तेईस का। तो अगर आप चाहो तो इनको यहाँ पर बैक कर सकते हो। इन्हीं के साथ ऑलराउंडर्स में कोई चेंज नहीं होगा। इसके अलावा दोस्तों कहीं और कुछ चेंज हम नहीं करेंगे। अगर आपको लगता है कि बैटर्स में वैल्यू नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर इनको ड्रॉप करके, बिस्मा मारूफ को ड्रॉप करके आप चले जाइए एक और एक्स्ट्रा बॉलर की तरफ, चाहे वो वहां पर आप टूबा हसन को बैक करो या आप वहां पर बैक करो उमे हानी को। याद रहे बॉलर्स में थोड़ी सी ज्यादा वैल्यू है अनलेस आपका बैटर फिफ्टी स्कोर कर जाए, पर इनमें से कौन सा बैटर कब हाथ खड़े कर देगा और फिफ्टी ना बनाएगा उसका कोई कहना पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए अगर आप चाहो सेफ जाना चाहते हो तो आप एक्स्ट्रा बॉलर ही पिक करना, पर आपको थोड़ा सा रिस्क लेने का मन हो तो Bismah Maroof can be a very good pick in this scenario.
चलते हैं सेकंड सिनेरियो में, जहां पर पाकिस्तान बॉलिंग फर्स्ट करेगी, अपनी बाकी सारे ढांचे में कोई कहीं चेंज नहीं करेंगे। विकेट कीपर सेम जो कि हमारे लिए कैम्बेल, बैटिंग सेक्शन में अपने पास सिदरा अमीन, अपने पास है वहां पर Stafanie Taylor, no changes. Allrounders चार हैं, चाहे वो सी हेनरी हो, अपने पास हो निदा दार, वहां पर हो एफ सना, यहाँ हो हेली मैथ्यूज। बॉलिंग सेक्शन में अपने पास दो प्लेयर्स हैं, राइट, एफी फ्लेचर है अपने पास, अपने पास है वहां पर सादिया इकबाल, और इन्हीं के साथ यहाँ पर पाकिस्तान जब बॉलिंग फर्स्ट करिए तो हम उमे हानी को बैक करते हो जाएंगे, जो कि ऑफ स्पिनर है। वहां पर पिछली गेम में भी दो विकेट लेकर गई थी ये, अपने लास्ट दस मैचेस में केवल एक बार ये विकेटलेस गई है। इस वेन्यू पर लास्ट तीन इनिंग्स में ये ले चुकी हैं चार विकेट, तो आपके लिए भी अच्छी खासी पिक बन सकती है, तो भूलिएगा नहीं, आप इनको बैक कर सकते हो। और जैसे मैंने कहा था, अगर आपको एक और सिनेरियो चाहिए तो आप ये करना, एक ही विकेट कीपर जो कि है कैम्बल, एक ही बैटर जो कि है टेलर, चारों ऑलराउंडर जो कि आपके पास निदा दार, हेली मैथ्यूज, सी हेनरी और फातिमा सना, और उसके बाद सारे बॉलर्स भर के चले जाइए। तो वहां पर एफी फ्लेचर होंगी, सादिया इकबाल होंगी, नशरू संधू खेलते तो नशरा संधू होंगी वहां पर, अगर वो नहीं खेलते तो उनकी यहाँ पे उमा हानी पक्का आप ले सकते हो, करिश्मा रहमान को ले सकते हो, और आप ले सकते हो तूबा हसन को भी। तो बॉलर्स में ज्यादा ट्रस्ट रहेगा आपको, अगर चाहिए तो उनको पक्का बैक कर लीजिएगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस की बात करें तो हेली मैथ्यूज, निदा दार दो straight forward safe captaincy vice captaincy option है, captain Healy, vice captain Nida Dar, और वही कॉम्बिनेशन में आपको मोस्ट प्लेयर्स भी नजर आएंगे इस पर्टिकुलर गेम में भी। Differential captaincy vice captaincy option चाहिए तो वहां पर हम रेकमेंड करेंगे स्टेफनी टेलर को, बिकॉज पिछली गेम में भी चेस करते हुए अच्छी खासी फिफ्टी आई थी और ये कभी कभार पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकती है। अगर कुछ बहुत ही अल्ट्रा रिस्की करना हो तो चिनल हेनरी भी वहां पर काफी अच्छी ऑप्शन है। बैटिंग तो थोड़ी बहुत आ जाती है बट बॉलिंग के थ्रू भी रेगुलरली विकेट ले रही है ये पावर प्ले में। और पाकिस्तान की तरफ से अगर कोई रिकमेंडेड चाहिए आपको हटके डिफरेंशियल वीसी पिक तो नशरा संधू खेलती है तो उनको आप बैक कर लीजिएगा, या फिर Sadia Iqbal also can be an exciting differential CVC option for this game. तो दोस्तों ये था हमारा प्रीव्यू, ये थी हमारी टीम्स, दोनों सिनेरियो कवर कर लिए। Final fantasy team VUSport app पर मिल जाएगी, चेकआउट करना मत भूलिएगा। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट मैच के फैंटेसी प्रीव्यू के साथ, तब तक के लिए अलविदा।